सीधे चले विकास के पास, एक बार समझ लें कि शेयर मार्केट क्या कहने वाला है जब बजट पेश होता है जाता है उसके बाद।
जी
विकास, मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा, मुंबई में आप मौजूद है, माया नगरी है, शेयर बाजार की नगरी है, मुझे यह बताइए आप क्या कहता है, क्या कह रहा है बाजार का सेंटीमेंट इस वक्त, क्या उम्मीद कर रहा है Nirmala Sitharaman से वो इस बजट में?
बिल्कुल दीपक जी, देखिए शेयर बाजार की नब्ज जो है वो बहुत हद तक इस पर निर्भर करेगी कि Nirmala Sitharaman के पिटारे से आज उनके लिए, निवेशकों के लिए क्या निकल कर आता है। फिलहाल अभी ट्रेडिंग शुरू नहीं हुई है, बाजार कुछ देर में शुरू होगा, लेकिन निवेशकों की नज़र अब से ही जो है वो यहाँ पर अभी जमा हो जाएंगे इस प्रांगण में सारे निवेशक, और उनकी नज़रें टकटकी लगाए उन सारे ऐलानों पर होगी जो Nirmala Sitharaman निवेशकों के पॉइंट ऑफ व्यू से करती हैं। खासकर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की बात करें, मतलब वो जमा पूंजी जो निवेशक बाजार में लंबे समय के लिए
बिल्कुल, ये आर्थिक राजधानी मुंबई का हाल बता रहे थे हमारे सहयोगी विकास, उनसे एक बार फिर से संपर्क करने की कोशिश करेंगे, कुछ तकनीकी खामी
रिबेट मिल जाती है।
लगता है फिर से जुड़ गया उनसे संपर्क, सुन लेते हैं।
होने की वजह से। बिल्कुल हाँ
विकास, जल्दी से अपनी बात कंप्लीट कीजिए।
जी बिल्कुल, तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो है उसको लेकर निवेशकों की उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा हैं। ये वो निवेश है जो लंबे समय के लिए बाजार में रहता है, लिहाजा वो ये चाहते होंगे वित्त मंत्री से कि इसमें रियायत दी जाए, इसमें टैक्स में रिबेट मिले उनको। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स तो पहले से ही एग्जेम्प्टेड हैं, तो निवेशकों अगर उन ऐसा होता है तो निवेशकों के लिए बहुत बड़ा कैटलिस्ट का काम करेगा, निवेशक उत्साहित होंगे और ज़्यादा निवेश जो है वो बाजार में आएगा। तो सबसे बड़ी उम्मीद निवेशकों की अब की बार वित्त मंत्री सीतारमण से यही होगी। थोड़ी देर में ऐलान शुरू हो जाएगा और बाजार की गहमा गहमी भी हमें पूरी पूरी देखने को मिलेगी। यहाँ पर जो भी लोग होंगे जो शेयर बाजार से जुड़े हैं, जिनके पैसे शेयर बाजार में लगे हैं, वो यहाँ पर Nirmala Sitharaman के ऐलान पर टकटकी लगाए उनकी निगाहें होंगी।
बिल्कुल जी
आ, मैं अपडेट आपको उस बारे में निश्चित दूंगा।
बिल्कुल, आपके करीब फिर से आएंगे। और शेयर बाजार अपने आप में दीपक जी बता देता है कि किस तरीके से लिया जा रहा है इस बजट को। लेकिन हलीम खान सर, मैं आपसे ये समझना चाहूंगा कि जी
वैसे अच्छा एक बात जोड़ना चाहूंगा एक लाइन की तीनों सर की परमिशन से कि शेयर बाजार कुछ ज्यादा ही सेंसिटिव है, मुझे समझ नहीं पड़ जाता है कि समझ नहीं पड़ता कभी कभी कि कब वो सेंसिटिव हो जाता है और कब वो इनसेंसिटिव हो जाता है।
हाँ बिल्कुल,
इसलिए शेयर बाजार में पैसा डूबना और पैसा बनना दोनों बड़ा आसान और बड़ा मुश्किल भी है।
तो मुंबई की बारिश की तरह शेयर बाजार को आप तौल रहे हैं कि कब क्या मूड होगा, ये समझना आसान नहीं है। लेकिन आज क्या मूड दिखाता है शेयर बाजार?
ये ठीक उसी तरह की बारिश है जिस तरह से इंग्लैंड में वर्ल्ड कप में हो रही है।
बिल्कुल, कभी आए कभी जाए, समझ नहीं आता है कि किस वजह से ये बारिश हो रही है। लेकिन हलीम खान सर, एक तरफ जो टारगेट रखा गया है फाइव ट्रिलियन डॉलर्स का अर्थव्यवस्था को करने का, दूसरी तरफ चैलेंजेस हैं। एक एक आप बात करते हैं किसानों की आय दोगुनी करना, दूसरी तरफ आपको रोजगार मुहैया कराना है जिस पर आपकी पहली सरकार को लगातार घेरा गया है। किस तरीके से आप इस चैलेंज को देखते हैं? Nirmala Sitharaman के सामने अभी ये चैलेंज कितना बड़ा है?
देखिए, जो इकोनॉमिक सर्वे है उसको देखने से एक आध इंडिकेशन मिलता है कि सरकार की क्या नीति हो सकती है इस डायरेक्शन के लिए। इन्होंने कहा है कि अगर हम अठारह परसेंट पॉपुलेशन है दुनिया की और छः परसेंट एनर्जी कंज्यूम करते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि एनर्जी कंजम्पशन अगर बढ़ता है देश में, इनफैक्ट इन्होंने एक एस्टीमेट भी किया हुआ है इकोनॉमिक सर्वे में कि अगर हम energy consumption two point five times बढ़ा दें तो जी डी पी ग्रोथ में दो परसेंट से आसपास या उससे भी ज़्यादा की जो है वो ग्रोथ हो सकती है। तो एक ये डायरेक्शन जो मुझे इकोनॉमिक सर्वे के फ्लिप थ्रू करने से समझ में आया है वो ये है कि पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन बढ़ाना एक तरीका हो सकता है जिससे हायर जी डी पी ग्रोथ ये एस्टिमेट कर रहे हैं। और जिस तरह का फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की बात चल रही है तो उसके लिए I mean it is a common agreed, कोई नहीं इसको डिस्प्यूट कर रहा है कि आपको जी डी पी ग्रोथ में बढ़ा बढ़ोतरी लानी पड़ेगी। बाकी जहाँ तक के इश्यूज़ हैं उसमें आ, मुझे लगता है कि एक और ऑप्शन इन्होंने दिया है, एक और नया एरिया इन्होंने कोशिश की है, आ, उसमें how it unfolds उस पर डिपेंड करेगा। इन्होंने कहा है कि हम स्वच्छ भारत से सुंदर भारत की तरफ जाएंगे। ना स्वच्छ भारत का एक स्टेज और बड़ा प्रिलिमिनरी स्टेज था आ, आ, कि आपने टॉयलेट्स बना दिए, बट आप कह सकते हैं कि जैसे फिनांस में लोग कहते हैं ना सेकंड जनरेशन रिफॉर्म्स, इसी तरह से स्वच्छता के स्टेज में भी सेकंड जनरेशन रिफॉर्म्स की बात हो सकती है। और अगर उसमें ये कोई recycling of end used products के बारे में कोई एक अच्छी स्ट्रेटजी बना पाते हैं तो मुझे लगता है कि उससे काफ़ी कुछ जो है वो इनका इकोनॉमिक ग्रोथ में, जॉब क्रिएशन में अच्छा कंट्रीब्यूशन हो सकता है। तो मुझे जो इंडिकेशन इनके इकोनॉमिक सर्वे से मिले हैं, मुझे इन दो इकोनॉमिक सर्वे दो इश्यूज़ के अलावा बाकी जगह पढ़ने से लगता है कि जो मोदी टू ज़ीरो है is not in a very enviable position.
Ji.
For example, they have absolute majority. Now it is good or it is bad also. Good because uh, they can take hard decisions. But at the same time it doesn't leave them any alibi कि भाई हमारे पास मेजॉरिटी नहीं थी इसलिए हम ये करना चाहते थे और हम नहीं कर पाए। सेकेंडली, जो आपका करंट डेफिसिट है उसके बारे में भी कोई बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक बात नहीं कही गई है, सिवाय इसके कि हमारे पास चार सौ बिलियन डॉलर के जो
जी बिल्कुल, ये वो तमाम मुद्दे हैं जिस पर आज देखना है कि Nirmala Sitharaman क्या कुछ कहती हैं। लेकिन दीपक जी, आज क्या जल संरक्षण की दिशा में, क्योंकि पिछली बार हमने देखा कि स्वच्छ भारत अभियान की बात हुई थी, अब प्रधानमंत्री Narendra Modi ने अपनी दूसरी सरकार में पहले ही मन की बात में जल संरक्षण की बात की है, तो जल संरक्षण या जलवायु संरक्षण की दिशा में भी क्या बजट में कुछ बात हो सकती है, ये भी एक देखने वाली बात होगी। सेंसेक्स में एक अच्छा उछाल देखने को मिल रहा है, जो आप कह रहे थे बड़ा सेंसिटिव नजर आ रहा है अभी, ये तो खुशी से है जी।
चालीस हजार के पार गया है। देखिए ये एक लैंडमार्क है, चालीस हजार के पार जाना सेंसेक्स का ये एक लैंडमार्क है और आज की तारीख आज की तारीख को इतिहास के अंदर लिखा जाएगा और Nirmala Sitharaman और अनुराग ठाकुर के नाम के साथ लिखा जाएगा कि आज जैसे ही ये बजट पेश करने पहुंचे चालीस हजार के पार चला गया सेंसेक्स। और इस जगह को पाने के लिए एक लंबा वक्त लगा है।
हाँ।